नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और स्वागत है आप सभी का Unacademy CLAT के ऊपर। CLAT ही नाम क्यों है इसका? CLAT के साथ ओलेट भी है ये। जी हाँ, CUET PG की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए विजय रथ सीरीज हमारी फ्री वाईटी सीरीज आ चुकी है Unacademy CLAT के चैनल के ऊपर। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो मैं ऑलरेडी इसका ओरिएंटेशन सेशन ले चुका हूं, उसे एक बार जरूर वॉच आउट कर लीजिएगा। आज बात करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज की, जिसके लिए बच्चा बहुत ज्यादा परेशान था कि सर अब क्या होगा, हमारा तो बीएचयू हट चुका है। जी नहीं, आपकी यूनिवर्सिटी बीएचयू तो जुड़ चुकी है, उसके साथ के साथ जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी भी जुड़ चुकी है। अब आप वहां से भी अपनी थ्री ईयर की एलएलबी की डिग्री कर सकते हैं। देखिए, ये CUET PG समर्थ की वेबसाइट है। अगर आप यहां पे जाएंगे यूनिवर्सिटीज के ऊपर तो यहां पे आप देख पाएंगे कि ये वो यूनिवर्सिटीज हैं जिनमें आप अपना एडमिशंस ले सकते हैं। और यहां पे आपके लिए very good news and that is Banaras Hindu university BHU यहां पे ऐड कर दिया गया है। साथ के साथ बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर कॉलेज है। और अगर मैं नीचे की तरफ आऊं तो आपको देखने को मिलेगा that is Jawaharlal Nehru university. ये सभी के सभी इंस्टीट्यूशंस अब आप लोगों के लिए तैयार हैं। ये रहा आपका जेएनयू, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। ये इंस्टीट्यूशंस भी अब जुड़ चुके हैं आपके CUET PG के लिए। CUET PG के अंदर कुछ अपडेट्स अब की बार बहुत बड़े आए हैं। उन अपडेट्स के अगर बारे में बात करूं तो यही वेबसाइट है। इस वेबसाइट में जब आप ऊपर जाएंगे तो यहां पे आपको सिलेबस दिखाई देगा, और जब आप सिलेबस में जाएंगे तो आपका सिलेबस कहां दिखाई देगा वो मैं आपको समझा देता हूं। And that would be only and only in very importantly. कुछ बच्चे हैं जो कि कंफ्यूज हैं कि सर हम कहां पे देखें हमारा सिलेबस क्या है। तो आपका सिलेबस बहुत सिंपल सा है, उस सिलेबस को आप आराम से देख सकते हैं क्या क्या चीजें हैं जो कि अब की बार चेंज हुई हैं, क्या क्या चीजें हैं जो कि अब की बार चेंज नहीं हुई हैं। ये सारे के सारे सिलेबस आपके यहां पर हैं। यहां पे आपको जनरल और एलएलबी एटसेट्रा दिखाई देगा। यहां पे जब आप व्यू और डाउनलोड पीडीएफ के बारे में जाएंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ ओपन होगा। इसके अंदर आपको डिटेल्ड सिलेबस आपका बताया गया है। यहां आपका कोड है जो कि COQP11, जी हां, P11 का सिलेबस क्या होने वाला है, उसमें क्या चेंजेस आए हैं। सबसे महत्वपूर्ण चेंज और सबसे बड़ा चेंज है my dear child, that is 75 questions. जी हां, अब 100 क्वेश्चंस नहीं होंगे, सिर्फ 75 क्वेश्चंस करने होंगे। And the questions will be bilingual, English और हिंदी दोनों में ही आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। आप जो चाहें वो चूज कर सकते हैं। आगे बात करूं अगर इंग्लिश के सिलेबस की, तो इंग्लिश के सिलेबस के अंदर बहुत आसान सा सिलेबस है, जहां पे आपको ग्रामर है, आपके, अ, एरर फाइंडिंग है, जंबल्ड पैराग्राफ्स है, सेंटेंस करेक्शन है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए बेटा न्यूज़पेपर रीडिंग बहुत अच्छे से करिएगा, और न्यूज़पेपर के लिए डेली 10 AM मैं आप लोगों के लिए न्यूज़पेपर एनालिसिस की क्लासेस लेके आता हूं, जहां पे आपकी रीडिंग हैबिट तो बेटर होगी ही होगी, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तो अच्छा होगा ही होगा, साथ के साथ आपका current affair with static GK भी आपका दोनों क्लियर हो जाता है इस एक सेशन में।
आगे बात करूं पैराग्राफ कंप्लीशन, सेम वही ग्रामर यहां पे आपको यूज करनी होगी। Then is your one word substitution, then is your synonyms, antonyms, idioms and phrases. इतना छोटा सा आपका इंग्लिश का सिलेबस है। अगर आगे बढ़ता हूं और आता हूं मैं आपके हिंदी पे, तो ये सारा का सारा आपका हिंदी के अंदर है, अगर आप हिंदी को एज ए लैंग्वेज वहां सेलेक्ट करते हैं। और अगर बात करूं आपका जीके, तो देखिए जीके के अंदर एक चीज है आपको जो कि यहां पे अपडेट कर दी गई है, वो है legal awareness and trade awareness. देखिए लीगल अवेयरनेस के अंदर क्या चीजें होंगी ये समझ लीजिएगा। लीगल अवेयरनेस के अंदर आपको बेटा जितने भी लॉ, जितने भी लॉज हैं उनके अंदर जो भी अभी रिसेंट के अंदर अमेंडमेंट्स हुए हैं, पहला तो वो, सेकेंडली जितने भी लॉज जो भी इंपॉर्टेंट लॉज हैं जिससे रिलेटेड कोई भी अभी हाल फिलहाल के अंदर करंट अफेयर रहा हो, और साथ के साथ में ऐसे स्टैटिक फैक्ट्स जैसे कि first chief justice of India कौन थे, तो आप कानिया साहब वहां पे रख रहे हैं। इसी तरीके से कितनी आज तक चीफ जस्टिस कोई वुमेन बन पाई है कि नहीं बन पाई है, ये सब स्टैटिक जीके है लीगल अवेयरनेस से रिलेटेड। ठीक है, अगर आपसे कोई पूछ ले कि अभी थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन जो विमेन बिल आया है वो कौन से नंबर का अमेंडमेंट है, तो वहां पे आपको ऑप्शंस होंगे वन जीरो सिक्स नंबर का अमेंडमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। ये, ये आपके लीगल अवेयरनेस है। यहां पे लीगल अवेयरनेस में आपको लॉ के सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ने हैं, जैसे आपके टॉर्ट्स हो गए, कॉन्ट्रैक्ट्स हो गए, आपका, अ, क्राइम हो गया, ये लॉज आपको नहीं पढ़ने हैं, ये आपको नहीं पढ़ने हैं, इसमें अपना समय वेस्ट मत कीजिएगा। यहां पे सिर्फ लीगल अवेयरनेस है, और लीगल अवेयरनेस के लिए अगेन सबसे बेस्ट सोर्स है आपका, वो है आपका न्यूज़पेपर। और न्यूज़पेपर के साथ में एक और आपको मैं सोर्स बताऊंगा जिसको आप लोग रेफर कर सकते हैं, and that is basically law bench. आप प्लीज इसको जरूर एक बार देख लीजिएगा, बार एंड बेंच करके एक वेबसाइट है, उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। And then there is national and international economy, यहां से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, पर्सनैलिटीज से क्वेश्चंस आते हैं, लिटरेचर से क्वेश्चंस आते हैं, और सबसे important that is your culture से। ये वो टॉपिक्स हैं जहां पे आपको सबसे ज्यादा फोकस करना है। मेक श्योर इनके एक एक टॉपिक के आप अलग से, एक एक टॉपिक के आप अलग से नोट्स क्रिएट करें, और इन नोट्स के अंदर आपकी हेल्प करने के लिए मैं आ रहा हूं डेली शाम को सात बजे। जी हाँ, डेली शाम को सात बजे फ्रॉम फिफ्थ ऑफ जनवरी मैं आपका स्टैटिक की सारी की सारी जीके की क्लासेस लूंगा वन शॉट सॉल्यूशन के अंदर। I promise you by January and हम ये सब कुछ फिनिश करेंगे। आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट आपका टॉपिक आता है that is basics of computer. Basics of computer के अंदर जो भी आपने, अ, टेंथ इलेवेंथ के क्लासेस के अंदर जितना कंप्यूटर पढ़ा है, सिर्फ उतने ही कंप्यूटर के रिलेटेड बहुत आसान से क्वेश्चंस आते हैं। कुछ इसके अंदर स्टैटिक जीके वाले क्वेश्चंस हैं, उनको जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं लॉजिकल रीजनिंग। ये एक ऐसा एरिया है जनरल एप्टीट्यूड और, अ, लॉजिकल रीजनिंग जिसका बहुत बड़ा वेटेज इस एग्जामिनेशंस के अंदर होने वाला है। इसको बहुत अच्छे से इज्जत से पढ़ लीजिएगा, इसका सिलेबस भी थोड़ा लेंदी है और इसको अच्छे से कराने के लिए आपको जो है ऑलरेडी हमारा जो unacademy CLAT का जो टीम है उसके लिए आपकी क्लासेस अलाइन हो चुकी हैं and we promise you by start week of February आपका सिलेबस पूरा का पूरा कवर करा के हम full fledged revision crash course के अंदर आ जाएंगे। साथ के साथ लॉजिकल रीजनिंग, ये इतना बढ़िया सब्जेक्ट है जो कि हाईएस्ट स्कोरिंग है और हनी कुमार शर्मा जी जो हैं वो इसको लेने वाले हैं, तो प्लीज आप स्टिक कर लीजिए। डेली 12 बजे इनकी क्लासेस आने वाली है हनी सर की, तो आप यहां से ले सकते हैं। और ये सारी की सारी क्लासेस जो मैं बता रहा हूं आपको Vijay Rath series free of cost है, you don't have to pay single penny on it. आप अपना बेस अच्छे से क्रिएट कीजिए एंड then advance के लिए आपको पेड बैच में जाने की जरूरत है। जब तक पहले आप अपना बेस अच्छे से क्लियर कीजिए and then you can join the crash course. Crash course के अंदर आपको सारे DPPs, live doubt solutions, mentorship, जहां पे आपके छोटे-छोटे डाउट्स कहीं पे भी आप फंस रहे हैं वो सारी चीजें आपको मिल जाएंगी आपके वन टू वन मेंटोरशिप के अंदर। ये सब कुछ आपको पेड बैच में मिलता है, not on the YT. तो आपको पहले अपना बेस क्लियर करना है, पहले अपनी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करनी है and then Unacademy CLAT is all available for you for the best of best paid batches. चलिए अब बात करता हूं इसके अलावा और क्या चीजें हैं जो आपको जानने की जरूरत है। देखिए इसके बाद आपका फॉर्म है। अब फॉर्म का जो है न्यूज बुलेटिन में अगर आप देखेंगे तो न्यूज बुलेटिन ये बताता है कि फॉर्म ऑलरेडी रिलीज हो चुका है। अगर आप CUET PG LLB की तैयारी कर रहे हैं या फिर CUET PG किसी भी एग्जाम की कर रहे हैं तो आपका ऑलरेडी यहां पे रिलीज हो चुका है। अब इसमें से आपको डेट क्या है वो मैं आपको बता चुका हूं। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी से पहले पहले आपको फॉर्म फिल करना है। इसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास सबके सब होने चाहिए। दूसरी बात, ये सीबीटी एग्जाम है बेटा, that means computer based examination है। तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने के नाते आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपकी प्रैक्टिस भी कंप्यूटर बेस्ड ही होनी चाहिए। तो unacademy CLAT आपके सारे के सारे मॉक्स ऑनलाइन लेने वाला है। अगर आप हमारे क्रैश कोर्स में, हमारे पेड बैच के अंदर ज्वाइन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हम आपको मॉक्स जो है वहीं पे आपके एनालिसिस करके आपको बता देंगे कि कितना आपका स्कोर आ रहा है और कहां कौन से सेक्शन में आप वीकर हैं, ताकि आप उस सेक्शन को और स्ट्रांगली प्रिपेयर कर सकें। ठीक है भाई, तो ये सारी चीजें हैं। यहाँ पे कुछ फीस है, अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और अगर आप up to two test paper देना चाहते हैं तो बारह सौ रुपए फीस है, ओबीसी की हजार है, एससी एसटी की नौ सौ है और पी, अ, पीडब्ल्यूबीडी की अगर आप उस कैटेगरी के अंदर आते हैं तो आपकी फीस क्या है, आठ सौ है। अगर आप कोई भी एक एडिशनल पेपर देना चाहते हैं तो छह सौ, पांच सौ, पांच सौ रेस्पेक्टिवली, ठीक है। और application fee for two test papers आपकी छह सौ रुपए ही है, ठीक है। इसके अंदर एक चीज और इंपॉर्टेंट है और वो क्या है, वो ये है कि करेक्शन जो एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर है ये सत्ताईस एक दो हजार चौबीस से लेके उनतीस एक दो हजार चौबीस तक ही हो सकता है। तो इससे पहले अपना फॉर्म फिल करें और ये यहां पे कोई मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए। अगर आपने फॉर्म में कोई मिस्टेक कर दी तो ये समझ लीजिए मेहनत सारी की सारी धरी की धरी रह जाएगी। तो फॉर्म्स को बहुत अच्छे से फिल कीजिएगा, उसमें किसी प्रकार की कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए।
डिटेल के अंदर सिलेबस, डिटेल के अंदर सिलेबस को कैसे कवर करना है, ये मेरा नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए बहुत जल्दी आने वाला है। उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। इसी के साथ आप लोगों से लेता हूं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat। Signing off advocate Vijendra Singh Chaudhary. Bye bye, take care.